परिचय। सैंडी एक फल बेचने वाले के पास गया और एक किलो अंगूर मांगे। फल बेचने वाले ने अपनी तराजू पर अंगूर तौले। फल बेचने वाले के पास अलग अलग बाट यानी वज़न हैं। तो आइए वज़न और उसके माप के बारे में और जानें। आओ सीखें। वज़न की तुलना करना। तराजू का इस्तेमाल करके वज़न मापना। द्रव्यमान को मापना। किलोग्राम और ग्राम का संबंध। तुलना एक। सैंडी के हाथ में एक कद्दू, एक पत्ता गोभी और एक नींबू है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन सी सब्ज़ी सबसे हल्की और उसे आसानी से उठाया जा सकता है? जी हाँ, नींबू बाकी दोनों सब्जियों से हल्का है। सैंडी नींबू को आसानी से उठा सकता है। सबसे भारी, सबसे हल्का। पार्किंग में खड़े इन वाहनों पर नज़र डालिए। इनमें से कौन सा वाहन सबसे भारी है? जी हाँ, कार सबसे भारी है। मोटर बाइक कार से हल्की है और साइकिल इन सब में सबसे हल्की है। वज़न के बारे में बताने के लिए भारी, उससे भारी और सबसे भारी शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। या हम हल्का, उससे हल्का और सबसे हल्का शब्दों का इस्तेमाल भी वज़न के लिए कर सकते हैं। तराजू। क्या आपने इस उपकरण को देखा है? ये एक तराजू है। आपने इसे किराने की दुकान पर सब्ज़ी और फल बेचने वाले के पास देखा होगा। आइए अब पेंसिल बॉक्स और पानी की बोतल का वज़न नापते हैं। आप बता सकते हैं इनमें से कौन ज़्यादा भारी है, पेंसिल बॉक्स या पानी की बोतल? जी हाँ, पानी की बोतल पेंसिल बॉक्स से ज़्यादा भारी है। कौन ज़्यादा वजनदार है, बैडमिंटन रैकेट या क्रिकेट बैट? जी हाँ, क्रिकेट बैट बैडमिंटन रैकेट से ज़्यादा भारी है। तुलना दो। दो बच्चे अपना वज़न नापते हैं। पहले बच्चे का वज़न 25 किलोग्राम है और दूसरे बच्चे का भार 22 किलोग्राम है। यानी ये कहना सही है कि पहले बच्चे का वज़न दूसरे बच्चे से ज़्यादा है।
रूपांतरण। किलोग्राम और ग्राम शब्दों का इस्तेमाल भार को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। एक किलोग्राम बराबर होता है के।
एक हज़ार ग्राम।
किलोग्राम को केजी में भी व्यक्त किया जाता है। ग्राम को जी में भी व्यक्त किया जाता है। वज़न, बाट। जब हम किसी फल बेचने वाले के पास जाते हैं तो वह चीज़ों को तौलने के लिए अलग-अलग तरह के वज़न या बाट का इस्तेमाल करता है। वज़न करने के लिए कुछ बाट दो किलो, एक किलो 500 ग्राम 200 ग्राम 50 ग्राम 20 ग्राम 10 ग्राम और 5 ग्राम के हो सकते हैं। हमने क्या चर्चा की? हल्के सामान को भारी सामान के मुकाबले उठाना आसान होता है। चीज़ों का वज़न तौलने के लिए तराजू का इस्तेमाल किया जाता है। एक किलोग्राम ग्राम के बराबर होता है।
एक हज़ार।